मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन क्लिक कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिए ताकि आप मेरे नए वीडियो सबसे पहले देख सकें और ये बिल्कुल फ्री है। Hello viewers, welcome to hemanshi's world. आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल वीडियो लेके आई हूँ। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी दाल तड़का। ये होटल और रेस्टोरेंट स्टाइल का दाल तड़का है और बहुत ही इजी रेसिपी है, झटपट बन जाता है। तो आइए देखते हैं होटल जैसा दाल तड़का कैसे बनाते हैं। और इसके लिए हमें बहुत ही थोड़ी सी इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखिए व्यूअर्स, इस रेसिपी के लिए यहाँ मैंने Toor दाल ले ली है। एक कप Toor दाल है और इसको धो के मैंने आधा घंटा भिगो के रखा था। और एक कप Toor दाल पाँच से छः लोगों के लिए काफ़ी होती है। तो यहाँ मैंने Toor दाल ले ली है और इसे प्रेशर कुकर में मैंने डाल लिया है। अब इसके अंदर मैं दो ग्लास पानी डालूँगी। एक कप दाल के लिए दो ग्लास पानी काफ़ी रहता है। तो देखिए व्यूअर्स, पानी डालने के बाद इसके अंदर एक चम्मच के करीब मैं नमक डाल दूँगी। नमक आप थोड़ा कम ज़्यादा भी ले सकते हैं। और आधा चम्मच के करीब हल्दी डाल दूँगी और इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और इसको मिक्स करने के बाद इसको लिड लगा देंगे प्रेशर कुकर की और इसको दो से तीन सीटी आने तक इसको कुक करना है हमें हाई फ्लेम पे। और उसके बाद पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे कुक करके और फिर गैस बंद कर देनी है। तो देखिए व्यूअर्स, यहाँ पे तड़का बना लेते हैं। तो एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें तेल डाल दिया है पैन में और एक ही बड़ा चम्मच मैं इसके अंदर बटर डाल दूँगी। तो इसके अंदर दोनों का कॉम्बिनेशन में डालती हूँ, आप चाहें तो घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये हमारा बटर पिघल गया है और तेल भी गर्म हो गया है साथ में। तो इसके अंदर आप ज़ीरा डाल देंगे एक छोटा चम्मच और इसके साथ साथ मैं डाल दूँगी एक छोटा चम्मच ही राई के दाने। और इसके अलावा मैं डाल दूँगी इसमें दो चुटकी हींग। और इसको हम तीस सेकंड के लिए हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और तीस सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे इसको। ये बहुत ही Simple दाल है लेकिन बहुत ही टेस्टी लगती है। आप ज़रूर बना के देखिएगा घर में। बहुत ही Simple इंग्रेडिएंट से बनती है। दो इसके अंदर मैंने हरी मिर्ची डाल दी है बारीक काट के, आप कम भी ले सकते हैं अपने हिसाब से। इसको भी तीस सेकंड के लिए फ्राई करना है हमें। तो देखिए व्यूअर्स, तीस सेकंड के बाद इसके अंदर मैं दो प्याज डालूंगी और ये मैंने लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिए हैं प्याज। दो छोटे प्याज लिए हैं, इसको भी हमें फ्राई करना है और इसको मिक्स करते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए फ्राई करना है हमें। तो देखिए व्यूअर्स, प्याज हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं। कलर नहीं दिया है मैंने इनको, ब्राउन नहीं किया है, बस ऐसे ही सौते करना है थोड़ी सी देर के लिए। इसके बाद मैं इसमें दो बड़े टमाटर हैं, ये काट के रखे थे मैंने, और ये डाल दूँगी मैं इसके अंदर और इसको भी मिक्स कर लेंगे और इसको पकाते जाएंगे। साथ में मैं इसमें ड्राई स्पाइसेस ऐड कर लेती हूँ। तो इसमें आधा छोटा चम्मच मैं लाल मिर्ची का पाउडर डाल रही हूँ इसके साथ साथ मैं इसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल दूँगी। याद रखिए, दाल में भी आपने नमक डाला है तो नमक थोड़ा कम डालिए। एक चम्मच इसमें धनिया का पाउडर डाल दूँगी मैं। और ये एक चम्मच कसूरी मेथी है, इसको मैं क्रश करके इसके अंदर डाल दूँगी। इस दाल तड़का के अंदर कसूरी मेथी का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। साथ के साथ एक चम्मच इसके अंदर मैं गरम मसाला का पाउडर डाल दूँगी और इसको मिक्स कर लेंगे। इस वक्त हम हाई फ्लेम पे कुक कर रहे हैं और मसाला अच्छे से भुन लेंगे हम, ताकि इसकी जो मसाले हैं उनमें से अच्छी सी खुशबू आने लग जाए और टमाटर और प्याज हमारा पक जाए। देखिए, इसके अंदर मैं आधा कप पानी डाल देती हूँ। आधा कटोरी के करीब मैंने पानी डाल दिया है इसके अंदर और इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब इसको हमको ढक के पकाना है, तो एक मिनट के लिए मैं इसको ढक के पकाऊंगी हाई फ्लेम पे। तो देखिए, एक मिनट हो गया है, इसको मैंने ओपन करके देखा और अब हमारा प्याज और टमाटर है वो बहुत अच्छे से गल गए हैं। तो इसको मैं थोड़ा सा मैश कर लूँगी और इसको और हम पकाएंगे अभी दो मिनट के लिए। और इसका ऑयल जब तक सेपरेट नहीं होता तब तक हमें इसको पकाना है अच्छे से। तो इस स्टेज पे मैं इसके अंदर एक चम्मच अमचूर का पाउडर डाल दूँगी। अमचूर इस दाल में बहुत अच्छी खटास देगा और इसको मिक्स कर लेंगे हम। आइए अब दाल खोल लेते हैं। तो देखिए व्यूअर्स, दाल हमारी प्रेशर रिलीज़ हो गया है कुकर का। अब इसको मैं खोल लेती हूँ। तो देखिए व्यूअर्स, कितने अच्छी तरीके से दाल हमारी गल गई है और इसको बिल्कुल मिक्सी से ब्लेंड नहीं करना है, इसको ऐसे ही रखना है, थोड़ा कोर्स होने चाहिए। और आइए अब इसके अंदर दाल ऐड कर लेते हैं हमारे तड़के में। तो ये मैंने दाल इसके अंदर डाल दी है और जिस कटोरे से मैंने दाल डाली है उसमें ही आधा कप पानी में डाल के और पानी भी थोड़ा ऐड कर लूँगी क्योंकि दाल थोड़ी गाढ़ी लग रही है मुझे। तो थोड़ा सा इसको लिक्विफाई करने के लिए मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर लूँगी इसके अंदर। तो देखिए व्यूअर्स, ये आधा कप के करीब, आधे से एक कप के करीब पानी मैंने इसमें डाल दिया है और इसको अब हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये क्वांटिटी सही लग रही है मेरे को। अगर आपको थोड़ी सी ज़्यादा टाइट लग रही है अभी तो और थोड़ा सा इसमें पानी डाल दीजिए। इसको बॉईल आने तक वेट करेंगे हम। जैसे ही हमारा बॉईल आएगा तो उसके बाद हम तड़का बनाएंगे इसका। और ये फाइनल तड़का है, तो इस ये के अंदर एक छोटा चम्मच मैंने तेल डाल दिया है और एक ही छोटा चम्मच मैंने बटर डाल दिया है। और जैसे ही हमारा बटर पिघल जाएगा तो इसके अंदर हम सूखी दो लाल मिर्च डाल देंगे। इस दाल फ्राई में सूखी लाल मिर्च का बहुत अच्छा तड़का लगता है। और आधा छोटा चम्मच देगी मिर्च डाल दिया है मैंने। देगी मिर्च इसको कलर देगी और इसको ज़्यादा देर बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है, नहीं तो देगी मिर्च जल जाएगी हमारी। और ये बहुत ही अच्छा रंग देगी तड़के में। तो देखिए व्यूअर्स, मैंने दाल पे तड़का डाल दिया है और इसके ऊपर से मैं धनिया का पत्ता छिड़क देती हूँ।
तो ये हमारी ढाबे स्टाइल की, रेस्टोरेंट स्टाइल की दाल तड़का बिल्कुल अच्छे से बनके तैयार हो गई है। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक का बटन ज़रूर से ज़रूर क्लिक कीजिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा फॉर मोर सच रेसिपीज़, और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो फिर मिलते हैं ऐसी किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। और ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank.